तो बच्चों सब्जेक्ट है आपका इंग्लिश वन सो प्लीज ओपन यो इंग्लिश वन बुक और इसमें हम जो पढ़ रहे थे वो है हमारा लेसन नम्बर थ्री रेचिंगी टॉप आफ मांट जावरेस तो सबसे पहले आप अपनी बुक ओपन करिए और इसमें देखिए आ पढ़ा पेश नम्बर 28 रीचिंग दे टॉप आफ मांट आवरेस इसमें आज हम करने जा रहे हैं सी पार्ट जो की है राइट टी फर ट्रू एफ फर फार्स राइट ट्रू और फार्स ठीक है तो देखिए बुक ओपन करिए ध्यान से सुनिए देखिए फर्स है मांट आव आवरेस्ट इस कवर्ड विज प्रू आव देखिए जो मांट आवरेस्ट है वो पूरे साल जो है परफ से धका रहता है सही या गलत सही है तो टू गलत है तो फाल्स सेकेंड नौर्गे तेंजिंग मेड इस लिविग एज अज इवी का थी वो जो अपना जीवन था वो किस बीकीप करना मतलब मधुमक्यों को पालने का काम थर्ड है हिलेरी वो जो थे वो नौर्गे से जादा अच्छे क्लाइम बर थे माउंटेन में चरने में वो जादा परफेक्ट थे सही है तो टू गलत है तो फॉल्स फोर्थ है बोथ हिलेरी और नौर्गे केम तोगेदर तो बी अपार्ट ऑफ दे ब्रिटिश आवरेस एक्सपेडिशन को क्या किया था एक साथ उसमें वो आये थे 1953 में सही है गलत सही है तो टू गलत है तो फॉल्स फिफ्ट है दे रिटन जर्नी इस इजी और से जो उनकी रिटन जर्नी थी वापस आने वाले जो उनका सफर था वो तो एजी था और सेव था सही है तो टू गलत है तो फॉल्स थीक है विस लास्ट है सिक्स नंबर तेंसिंग क्लायबरिस Most of an जर्न संद ने बहुत बहुत बार एप और vocabulary section का एक पार्ट आप अपने आप करेंगे, ठीक है? Okay, तो देख लेते हैं, पहले हम आगे बढ़ते हैं, copy में देखिए से, class 5th है, subject है आपका science, date है 14th July 2021 lesson number 3 है, reaching the top of Mount Everest, ठीक है? C part हम कर रहे हैं, true or false, तो देखिए, first है, Mount Everest is covered with snow throughout the, Mount Everest हमेशा जो है, पूरे साल, 12 महीने जो है, बरफ से धका रहता है, सही या गलत? True, यहाँ पे लिखेंगे, true second है, Norge Tien Singh made his living as a beekeeper, Norge Tien Singh जो थे, as a beekeeper, उन्होंने अपनी जो जीवन था, वो उनका चलता था, सही या गलत? तो यह false है, ठीक है? third है, Hillary was better in climbing mountains than Norge, Hillary was better, Hillary जादा अच्छे climber थे, mountain में चड़ने के लिए, अगर कमतियर करें, Norge से तो सही अगरा, तो यह गलत है, false लिखेंगे fourth है, both Hillary and Norge came together, Hillary और Norge जो थे, एक साथ आए, to be apart, एक भाग लेने के लिए, British Everest expedition में, 1953 में, सही या गलत? तो यह बिल्कुल सही है, इसमें हम true लिखेंगे आगे बढ़ते हैं fifth है, the return journey is easy and safe, जो उनके return journey थी, वापस की जो उनकी journey सी, जो सफर था, वो सरल था, और सेफ था सही या गलत, तो यह बिल्कुल गलत है, यहाँ पे हम false लिखेंगे जैसा चढ़ने के लिए सफर था, वैसे ही उनका dangerous सफर वापस आने का भी था, तो यहाँ पे false लिखेंगे sixth number, tinsing climbed Everest many times, tinsing ने बहुत बार Everest पे क्या किया, climb किया, चढ़ाई करी सही या गलत, तो यह गलत है, इस पे हम लिखेंगे false, ठीक है, इसी में मैं आपको depart करवा रही हूँ using a dictionary, find out the meanings of, कुछ words दिये हैं, जिनके meaning हमने ढूनने हैं, कुछ शब्द दिये हैं, उनके अर्थ हमने लिखने हैं, ठीक है तो first देख लेते हैं, इस पे क्या है, first है, concur, concur मतला, किसी चीज़ पर जीत हासिल करना, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं, जीत second देखिए, nomad, nomads, nomads केने कहा जाता है, कौन लोग होते हैं, nomads, nomads होते हैं, वो लोग जो एक जगे पर settle नहीं होते हैं, जो एक जगे पर नहीं रहते हैं, एक जगे से दूसरे जगे चलते रहते हैं, change करते रहते हैं, अपने रहने का ठिकाना तो उन्हें कहा जाता है nomads और हिंदी में बोलते हैं बंजारे ठीक है बंजारे कैसा जीवन जीते हैं कभी यहां रहते हैं कभी किसी और जगे चले जाते हैं तो nomads हो गए बंजारे थर्ड है summit, summit बोला जाता है शिखर समेलन को ठीक है फूर्थ है thrilled, thrilled मतलब romance किसी चीज के लिए thrill होना मतलब की जैसे की आपने दिखा Hilary और Tenzing क्या थे क्या थे वो बहुत जादा thrill थे क्योंकि वो क्या करना चाहते थे वो Mount Everest पे जीत हासिल करना चाहते थे तो वो लोग बहुत जादा thrill थे उनको बहुत उस चीज के लिए बहुत जादा romance था ठीक है 5th है snow-capped snow-capped मतलब बरफ से धका हुआ तो बरफ से धकी हुई चोटिया या फिर एक वर्ड बोला जाता है Himachadit मतलब him मतलब बरफ से पूरा घिरा हुआ धका हुआ तो snow-capped मतलब हो गया बरफ से धकी चोटिया Then we come to be part fill in the blanks with vowels आपको पता है वर्ड किसे कहा जाता है तो वर्ड होते हैं जैसे आपके 5 वर्ड आई आई ओ यू तो हमें कुछ fill in the blanks दिये हैं जहाँ पे कुछ words छूटे हुए हैं तो हमें उनको complete करना है तो आप देख सकते हैं मैंने कुछ words के नीचे से क्या किया हुआ है underline किया है तो वो word यहाँ पे छूटे हुए हैं हमने उनको fill किया है पहला word हमें दिया था CL-TH तो यहाँ पे कौन सा वोवल आएगा यहाँ पे आएगा CL के बाद आएगा O और बन जाएगा CL-O-T-H cloth cloth मतलब कपड़ा second P-RS-N तो जहाँ जहाँ पे dash मैंने किया है वो words छूटे हुए थे उनको हमने वोवल से fill करना है तो यहाँ पे हम लिख देंगे P-E-R-S फिर हम लिखेंगे O और बन जाएगा N तो बन गया person person होते हैं लोग third है M-G-C तो इसमें हमने complete किया word M-A-G-I-C तो बन गया magic जादू fourth है R-C-H तो यहाँ पे हमने वोवल लिखा E और A तो बन गया reach R-E-A-C-H reach fifth है S-P-C-L तो हमने word लिखा S-P-E लिखा C हमें दिया था I और A हमने लिखा L हमें दिया था तो बन गया special sixth है C-R-R-Y तो यहाँ पे हम लिख देंगे वोवल A तो बन जाएगा carry C-A-R-R-Y carry seventh है C-N Q-R-R तो यहाँ पे हम एक word लिखेंगे C के बाद O लिखेंगे C-N-Q, Q के बाद हम U और E लिखेंगे और R हमें दिया है तो बन गया कौन क्यों एर्थ है J-R-N-Y तो यहाँ पे हम लिख देंगे J-O-U लिख देंगे R-N और E लिखेंगे Y तो बन जाएगा journey ठीक है तो जिन जिन words के नीचे आपको dash दिख रहा है वो words हमें नहीं दिये गए थे वो हमने वावल से fill किया है और एक नया word बन गया है ठीक है ना तो यह है आज आपका काम इसे करना है आपने अपनी English 1 की copy में और अच्छी सी handwriting के साथ और उसके बाद हम इसमें आगे बढ़ेंगे next exercise के साथ तब तक आप इसे अपनी copy में करिए और साथ ही से learn भी करिए ओके